Hello dear student, कैसे हैं आप सभी? मैं हूँ डॉक्टर शितित कोश्यामी और आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चनल वेट मत्रा में तो student, आपके इंतजार की गड़ी खत्म होने वाली है, RPVT का exam इस संडे को होने वाला है तो अब exam में जब आप जाएंगे तो उससे पहले आपको क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, कौन-कौन सी चीज़ा आपको examination center में लेके जाना है ये वीडियो मैंने उसके लिए बनाईए, आईए इस वीडियो को ध्यान से देखते हैं तो दोस्तों RPVT की कुछ important dates और आपको timing याद रखना है जैसे की date of examination है, इस संडे को 11 तरिक को है opening of examination center, साड़े 8 बजे open हो जाएगा examination center reporting time आपको पहुंच जाना है center में, साड़े 8 से साड़े 9 के बीच में पहुंच जाना है जल्दी से जल्दी पहुंचें last entry in examination center, साड़े 9 बजे तक रहेगी, उसके बाद में entry नहीं होगी खासकर याद रखीगा, यह strict rule है, साड़े 9 बजे के बाद में entry नहीं है examination का time रहेगा 10 से 1 बजे का, तो 10 से 1 बजे आपका exam रहेगा 3 घंडे का तो यह important याद रखेंगे यहाँ पर साफ एक line लिखे है, all the candidates are advised to reach to examination center well in time the main gate of examination center will be closed sharply at 9.30 a.m. on the examination date तो साड़े 9 बजे बंद कर दी रहेंगे gate, इसलिए आपको time से पहुचना है एक candidate who comes after 9.30 a.m. shall not be permitted to enter the examination center under any circumstances इसलिए आपको time से पहुचना है, साड़े 9 से लेट नहीं करनी है साड़े 9 बजे से लेट गए, आपका exam छूट जाएगा time से पहुचे, मैं तो कहता हूँ आपको साड़े 8 से 9 के बीच में पहुच जाना चाहिए किसी भी कंडिशन में, अगर आपका center बाहर है, दूर है तो उसे साफ से आपको timing सेट करनी पड़ेगी, इसलिए जरूर जरूर ध्यान रखेगा इस बात का student अब बात करते हैं, dress code की क्या रहेगा dress code, male dress code जो boy candidates हैं, उनके लिए आप light cloths आपके लिए रहेंगे जिसमें की आधी बाजू की shirt या t-shirt, half sleeve shirt और t-shirt होनी चाहिए जूते नहीं अलाओ है, चपल और sandals अलाओ है, slippers और sandals अलाओ है टोपी होगी, cap होगी, या फिर long sleeve shirt, पूरी बाजू का shirt या t-shirt आपको अलाओ नहीं है कोई भी ornament जैसे की ring, earring, chain, pendals, badge, bronze ये कुछ भी आपको अलाओ नहीं है तो सीधे simple t-shirt और lower में जाहिए और उसके साथ साथ में चपल होनी चाहिए आपका admit card होना चाहिए, साथ साथ में कोई ID, photo ID होनी चाहिए और साथ में ही आप pen रखेंगे, इसके अलावा आपके पास कुछ नहीं होना चाहिए इन चीजों का ध्यान रखेंगे, male candidates female candidates के लिए light cloth फिर से, वही half sleeve की shirt या t-shirt होनी चाहिए salwar या trouser होना चाहिए, slippers, sandals with low heel, heel नहीं होनी चाहिए बहुत से exam में देखा गया heel वाले चपल जो तों को allow नहीं किया गया इसलिए heel के बिना होनी चाहिए, वही cap, long shirt, sleeve shirt और t-shirt allow नहीं है shoes allow नहीं है, कोई भी ornament जो girls के उतने हैं वो आपको allow नहीं है any candidate male of female wearing ornament will not be allowed in the examination center तो फाल तुम्हें ये चीज़ आपको ले करके नहीं जानी है, आपको examination में entry नहीं दी जाएगी next बात आती है admit cards related, तो admit card में आपको जो है download कर लिया होगा आपने website से और उसमें आपको 4 by 6 inch की जो है post card size colored photograph चिपका करके लाना है जो same photograph आपने application form में लगाई थी university के form में और ये दूसरी चीज़ है कि साथ में एक performa मिलेगा और performa को जो है वो invagilator के द्वारा collect कर लिया जाएगा तो same photo आप 4 by 6 inch की photo ले करके जाएगे जो आपने same photo RPVT की website में लगाई थी application form fill करते time ये आपको साथ में admit card और performa ले जाना है जो की invagilator collect कर लेगा तो student उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ माया होगा और अगर वीडियो समझ माया है या पसंद आया है तो please वीडियो को like करें और channel को subscribe करें all the best exam के लिए thank you very much